जब आप Google pay यूज करके किसी भी पर्सन को मनी ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, इस तरह का कुछ एरर आते हैं और आपका जो मनी ट्रांसफ़र नहीं होते हैं। इस तरह का प्रॉब्लम आप लोग किस तरह से सॉल्व करेंगे, इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा। नमस्कार, मेरा नाम है विकास और आप देख रहे हैं bikashtech। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, आपने किसी आदमी को पैसा सेंड करना चाहते हैं तो इस तरह का एरर मैसेज आ सकता है, नहीं तो आपको किसी भी आद-, मतलब आपको कोई पैसा सेंड करना चाह रहा है उसका Google pay में इस तरह का एरर आते हैं। तो आप किस तरफ से ये प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे, दोनों सेंडर और रिसीवर किस तरफ से दोनों ही प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे, इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा। कोई भी दिक्कत के बात नहीं है। इधर जो लिखा हुआ है आपको थोड़ा सा जान लेना है जो क्या लिखा आ रहा है। ये जो लिखा आ रहा है, जो मतलब जिसको आप बैलेंस सेंड करना चाहते हैं उनका बैंक अकाउंट ऐड नहीं है। तो आपने सोच रहे हैं तो इसका तो पहले से मैं बैंक अकाउंट ऐड करके रखा हूँ, मतलब इसको तो पहले भी पैसा सेंड किया दिया हूँ, ये तो आराम से गया है। और उन्होंने भी बता रहा है जो बैंक अकाउंट ऐड है, उन्होंने भी आपको बोल रहा है जो उनका प्रॉब्लम कुछ भी नहीं है, बैंक अकाउंट ऐड है। बट ऐसा कुछ नहीं होता है। उन्होंने कभी बार सिम को ओपन किया है, सिम चेंज किया है, नहीं तो कभी बार आ, बहुत टाइम स्विच मतलब मोबाइल को स्विच ऑफ करके रखा था, ठीक है, नहीं तो Google pay को कभी भी अनइंस्टॉल कर लिया है। उस इस तरफ का प्रॉब्लम की वजह से क्या होते हैं, Google pay बैंक अकाउंट जो है लिंक तो रखते हैं बट वेरिफिकेशन नहीं, वेरिफिकेशन नहीं होते हैं। और वेरिफिकेशन नहीं होते हैं इसलिए आ, मतलब सिम वेरिफिकेशन के थ्रू वो लोग वेरिफिकेशन करते हैं, वेरिफिकेशन नहीं कर पाते हैं और इसलिए आप वो लोग बैंक को डिस्कनेक्ट कर देते हैं, मतलब पेमेंट कुछ भी पेमेंट नहीं लेन देने देते हैं। जो भी आप किसी भी आदमी को पेन, पैसा सेंड भी नहीं कर सकते हैं और किसी भी आदमी को आ, मतलब किसी भी आदमी आपको पैसा नहीं रिसीव कर मतलब सेंड कर सकता है, ठीक है। आपको आ, आ, मतलब किसी भी पर्सन आपको पैसा सेंड नहीं कर सकता, ये है। तो ये प्रॉब्लम किस तरह से सॉल्व करेंगे, देखिए जो रिसीवर है, मतलब आप जि, जिसको प्रॉब्लम मतलब ये, ये जो प्रॉब्लम हुआ है उसको डायरेक्टली कॉल कर लीजिए। कॉल करने के बाद ये जो काम है मैं आप लोगों को बता दे रहा हूँ क्या करना है। इसको इधर काट दीजिए, ठीक है, इसको एक बार बैक कर लीजिए, ठीक है। देखिए मैंने बैक कर लिया, पूरा Google pay में ओपन कर लिया हूँ। ओपन करने के बाद आपको क्या करना है, जो जो काम करना है, इधर देखिए लोगो दिखाई देता है, इधर आपको टैप करना है। टैप करने के बाद आपका पूरा डिटेल्स दिखाएगा, मतलब उनका डिटेल्स दिखाएगा, ठीक है, जिसको आप सेंड करना चाह रहा है उनका डिटेल्स दिखाएगा, उनको ये करने के लिए बोलिए, ठीक है। इसके बाद इसके बाद देखिए ये जो टू बैंक अकाउंट है, ये जो बैंक अकाउंट पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। बैंक अकाउंट में क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों इधर एक ऑप्शन लिखा रहेगा एक्शन रिपेयर, ठीक है, मतलब ये जो बैंक है मतलब रिपेयर से ऐड करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये जो बैंक अकाउंट ऐड है, ये तो मेरा बैंक अकाउंट ऐड है, मैंने अभी इसको मैंने अनइंस्टॉल कर दिया था, अभी इसको ऐड किया हूँ, अभी इसको ऐड किया हूँ, मतलब रिपेयर किया हूँ। तो इसको इस तरफ से उनका भी उस उनका भी फ़ोन में इस तरफ का दिखाएगा, जो बैंक अकाउंट के नीचे में जो एक्सेंट रिपेयर, ये वाला ऑप्शन में आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों, एक्टिव वाला ऑप्शन जो है इधर आपको टैप करना है, ठीक है, इसको इसका टैप करना है। टैप करने के बाद आपको कुछ टाइम वेट करना है। देखिए ये काम हो गया, एक्टिव हो गया। तो अभी बैक कर देते हैं, कोई भी रिक्वायरमेंट का ऑप्शन नहीं है। अभी ये अकाउंट बन गया है प्राइमरी अकाउंट, मतलब जो भी पैसा सेंड करेगा इस अकाउंट में आएगा। आप चाहते हैं दूसरा अकाउंट में जाए, मतलब ऊपर वाला अकाउंट में जाए, तो इधर क्लिक करके इधर ये सेट एस प्राइमरी अकाउंट, इसको क्लिक कर देंगे तो जो आपको पैसा सेंड करेगा इस अकाउंट में आएगा, ठीक है, इस अकाउंट में आएगा, मतलब यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया इस अकाउंट में आएगा। यूनाइटेड बैंक अभी पंजाब नेशनल हो गया है, थोड़ा सा पहले से ऐड करके रखा था इसलिए इस तरफ का है। तो अभी मैंने क्या करता हूँ, ये आप, आपका जो काम है हो गया है। इसके बाद आप क्या करना है, आपको पैसा सेंड करना है। जिसको आप पैसा सेंड करने की चाह रहे थे उसको फिर से पैसा सेंड करना है, आपका प्रॉब्लम क्लियर हो जाएगा। ज़रूर आप यकीन करिए, आपका जो प्रॉब्लम है क्लियर हो जाएगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा फिर से। और ये ध्यान में रखिए, ये जो प्रोसेस आप कर रहे हैं, सिम वेरिफिकेशन पहले कर लेते हैं, उसके बाद और नेक्स्ट टाइम सिम वेरिफिकेशन नहीं करते हैं। सिम वेरिफिकेशन करने के लिए ज़रूर आपका फ़ोन में एस एम एस पैक रहना चाहिए। अभी जानते हैं वी आई और एयरटेल में दोनों में एक एस एम एस सेंड करने के लिए पैक ज़्यादा वैल्यू कर दिया गया है। एक सौ रुपीज़ का जो नॉर्मल पैक है उसमें आप एस एम एस सेंड नहीं कर सकते हैं। एस एम एस आएगा, रिसीव भी होगा, बट एस एम एस नहीं जा सकता है। आपको ये वाला ऑप्शन आपको ध्यान में रखना, मतलब ऐसा एक प्लान मारना है जिसमें एस एम एस जाए तो वो सिम वेरिफिकेशन नहीं कर पाएगा, तो आपको मतलब ये काम भी नहीं, नहीं होगा, सिम आपका बैंक अकाउंट ऐड नहीं होगा, ठीक है। और ये ध्यान में रखिए, जब आप Google pay को अनइंस्टॉल कर दे रहे हैं, अनइंस्टॉल करने के बाद जब आप Google pay फिर से ओपन कर रहे हैं तो मेल एड्रेस जो है, मेल एड्रेस उधर पहले ही दिखाता है, वो मेल एड्रेस देके ही खुलिए, ठीक है। इसमें वेरिफिकेशन होता है अच्छा से और ठीक ठाक से ओपन हो जाता है, नहीं तो आप उल्टा मेल अकाउंट देके ओपन करेंगे तो इसमें क्या होता है, ऑल डेटा क्लियर हो जाता है और कभी कभी बार नहीं होते हैं। ये तो आपका हो गया काम, ठीक है। तो मैंने आपको बता दिया जो आपका एसएमएस पैक रहना चाहिए, ठीक है। और हाँ, आप जितना बार पैसा सेंड करेंगे उतना बार भी आपको एसएमएस थ्रू वेरीफिकेशन करेगा ऐसा नहीं।
सिर्फ एक फर्स्ट टाइम करेगा, उसके बाद नहीं करेगा, उसके बाद एसएमएस वेरिफिकेशन नहीं लगता है। आप लॉन्ग टाइम से यूज नहीं कर रहे हैं तब आपको वेरिफिकेशन करना पड़ता है, नहीं तो आप सिम को खोल दिया है फिर से लगाया है तब आपको वेरिफिकेशन करना पड़ता है। आप Google pay को अनइंस्टॉल करके फिर से इंस्टॉल किया है तब आपको ये सिम वेरिफिकेशन करना पड़ता है, ठीक है। ये तीनों काम करने से आपको सिम वेरिफिकेशन करना पड़ता है, इसके बाद नहीं करना पड़ता है, ठीक है। आपको जब भी जब भी करिए तो आपको ये काम कर लेना है, Google pay को लॉगिन करके आपका बैंक अकाउंट जो है वो एक्टिव कर लेना है, जो अभी दिखाया, नहीं तो आपका Google pay कभी भी किसी भी आदमी ने आपका पैसा सेंड नहीं कर पाएगा। इसके बाद आइए मैं आप लोगों को और एक प्रोसेस दिखाता हूँ, जो वो है आपका फ़ोन में आ रहा है। देखिए दोस्तों, इसके बाद आप किसी भी दिन Google pay ओपन किया और ओपन करने के बाद आपने किसी भी आदमी को पैसा सेंड करने का कोशिश किया, ठीक है, आ, मतलब किसी भी आदमी को पैसा सेंड करना चाह रहे हैं, तो तब आपको क्या होता है, इस तरह का एरर मैसेज शो होता है। देखिए जो एक्टिव अकाउंट, मतलब आपने किसी आ, अपना सिम ओपन कर लिया है, नहीं तो आपने Google pay बहुत दिन से यूज नहीं किया है, नहीं तो आपका मतलब जो सिम आपने लगा के यूज Google pay जो नंबर पे रजिस्टर है वो नंबर देखिए आपने आपका फ़ोन में नहीं है, इसलिए इस तरह का दिखाते हैं एरर मैसेज, ठीक है। इसको क्या करना पड़ता है, फिर से आपको एक्टिव अकाउंट जो वाला ऑप्शन है इधर आपको टैप करना पड़ता है। टैप करने के बाद देखिए दोस्तों, आपको इस तरफ का पेज में लेके आएगा और आपको एक्शन रिपेयर्ड ये वाला जो ऑप्शन है बैंक में नीचे सब एक्शन रिपेयर ऑप्शन में टैप कर एक करके आपको एक्टिव करना पड़ेगा। एक्शन रिपेयर में टैप करेंगे तो आपको एक्टिव करने का ऑप्शन इधर दिखाएगा नीचे में, एक्टिव में टैप कर देंगे तो आपका अकाउंट ऐड हो जाएगा, ठीक है। आप एक चीज़ ध्यान में रखिए, जो रजिस्टर नंबर देके आपने Google pay से मतलब रजिस्टर नंबर से मतलब Google pay से जो नंबर देके रजिस्टर किया है वही सिम आपका ये फ़ोन में रहना चाहिए, ठीक है दोस्तों। इस तरफ से आपका ये जो प्रॉब्लम है ये भी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, वीडियो में आप लोगों को थोड़ा सा भी हेल्प हुआ है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ये जो वीडियो बहुत लोगों को मतलब आपका फ्रेंड को सब्स मतलब शेयर कर दीजिए। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अच्छा रहिए और कोई भी प्रॉब्लम आ रहा है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए।